Hello students, today in this video we are going to read your lesson five, the ailing planet, the green movement's role, part two. हम पार्ट वन में इसका आधा चैप्टर ख़त्म कर चुके हैं, पार्ट टू में इसका बाकी आधा हिस्सा शुरू करेंगे। चलिए थोड़ा सा रिकैप कर लिया जाए। आपने देखा कि ग्रीन मूवमेंट की बात हो रही थी, हरित क्रांति की बात हो रही थी, क्योंकि हमारा ग्रह बीमार है, ailing planet है, बीमार ग्रह है, तो हरित क्रांति से ही उसका उद्धार हो सकता है। तो हरित क्रांति, ग्रीन मूवमेंट का क्या रोल है, इस बारे में हमने कुछ जाना और कुछ इस वीडियो में हम जानेंगे। हरित क्रांति लगभग पैंतीस साल पहले उन्नीस सौ बहत्तर में आरंभ हुई थी। तब से इसने लाखों लोगों के दिलों और दिमागों को काबू में कर रखा है। दुनिया की पहली हरित दल की स्थापना न्यूजीलैंड में हुई थी। ये सब बातें आपने फर्स्ट पार्ट में जानी है। संसार का संपूर्ण नया दृष्टिकोण, एक होलिस्टिक कॉन्सेप्ट हमारे लोगों के बीच में आया है। हरित क्रांति ने हमारी धारणाओं को बदल दिया है। Green movement has changed our concepts. The shift is very positive. परिवर्तन जो भी हो रहा है काफ़ी सकारात्मक है और संसार के प्रति हमारा दृष्टिकोण संपूर्ण है। Now we have a holistic view of the world. पहली बार इस बात के प्रति संसार भर में जागरूकता, कॉन्शसनेस बढ़ रही है कि पृथ्वी स्वयं एक जीवित अवयव संस्थान है। Earth itself is a living organism. हमने बात की संपोषित विकास की, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की। उन्नीस सौ सतासी में World Commission on Environment and Development ने यह परिभाषित किया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो होता है, पूरी तरीके से विकास, वो क्या है। इसका अर्थ ये होता है कि मानव विकास है, ये मानव विकास है वह मानव विकास जो वर्तमान की ज़रूरतों को, मानव जाति के भविष्य को बिना नुकसान पहुंचाए पूरा करे, भविष्य भी बचा रहे, वर्तमान में भी सुधार हो जाए, ये होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। वही हमको करना है। मनुष्य पृथ्वी के साथ एक दशमलव चार मिलियन जीवित प्रजातियों की भागीदारी करता है। ये पृथ्वी एक झुलसा हुआ ग्रह बन गया है। मरुस्थल बढ़ रहे हैं, रेगिस्तान बढ़ रहे हैं, भूदृश्य जमीन पर्यावरण का पतन हो गया है। पृथ्वी की मुख्य जीवन विज्ञानी जो पद्धतियां हैं, चार जो हमने फर्स्ट पार्ट में देखी, मछली पालन, जंगल, चारागाह जहां जानवर अपना घास खाते हैं, अनाज उगाने वाले हमारे खेत, ये जमीन, ये पृथ्वी की चार मुख्य जीवन जीव विज्ञानी पद्धतियां हैं, बायोलॉजिकल सिस्टम है अर्थ की। वे विश्व की आर्थिक पद्धति का आधार हैं, लेकिन इन मूलभूत पद्धतियों को खतरा है।
वे इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो अनसस्टेनेबल हो गया है, उस स्तर तक पहुंच रही हैं। पैदावार गिर गई है, मछली पालन नष्ट हो चुका है, जंगल गायब हो रहे हैं, चारागाह को बंजर भूमि में परिवर्तित किया जा रहा है, अनाज उगाने वाले भूमि की हालत ठीक नहीं है। हमें आंदोलन करना होगा, हमें हरित क्रांति लानी ही होगी ताकि हम इस पृथ्वी को बचा सकें। उष्णकटिबंधीय जंगल विकास के शक्तिघर हैं, पावर हाउस हैं हमारे जो उष्णकटिबंधीय जंगल हैं, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, परंतु वे भी नेस्तनाबूद खात्मे की तरफ जा रहे हैं। जंगल मनुष्य पहले आते हैं, मनुष्य उनके बाद आते हैं। ये आपने बात सीखी, पहले जंगल थे, फिर मनुष्य आया, मनुष्य ने लकड़ियों को काटना शुरू कर दिया, जंगलों को काटना शुरू कर दिया और मरुस्थल बन गए। पचास मिलियन एकड़ जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है हर साल गायब हो रहा है। वर्ल्ड बैंक का अनुमान है कि आने वाले सालों में जो ईंधन है, जो घर में हम उपयोग करते हैं और भी तरीके से फैक्ट्रीज में इस्तेमाल होता है, कि मांग से निपटने के लिए, यदि हमें उस मांग से निपटना है तो जंगल रोपण यानी कि वृक्षारोपण हमको पांच गुना वृद्धि की आवश्यकता है। वास्तव में हर सेकंड डेढ़ एकड़ की गति से डेढ़ एकड़ की गति से जंगल खो रहे हैं, ऐसा कई हमारे वैज्ञानिकों ने बताया है। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार भारत हर साल तीन दशमलव सात मिलियन एकड़ जंगल खो रहा है। वास्तविक हानि इससे कहीं अधिक है। तो हमें इस पृथ्वी को बचाना है। चलिए इस लेसन के बारे में आगे और जानकारियाँ देखते हैं, ये हमें क्या बताने वाले हैं। बहुत ही यूजफुल और लाभ देने वाला ये पार्ट है, आपको नॉलेजेबल पार्ट है। Article forty eight A of the Constitution of India provides that the state shall endeavour to protect and improve the environment and to safeguard the forests and wildlife of the country. हमारे भारत के संविधान का अनुच्छेद अड़तालीस ए में कहा गया है कि सरकार, स्टेट जो है, राज्य सरकार, वो पर्यावरण की रक्षा करेंगे और उनको उसको सुधारने का प्रयास करेंगे। The state shall endeavour, endeavour माने प्रयास करना, ट्राई करना, टू प्रोटेक्ट रक्षा करेंगे, to and improve the environment and to safeguard the forest and wildlife of the country. देश का जो भी हमारा जंगल का एरिया है उसकी सुरक्षा करेंगे, वन्य पशुओं की पशुओं को बचाएंगे। But what causes endless anguish is a fact. परंतु किंतु एक अंतहीन वेदना, एंडलेस एंग्विश हमारे इस तथ्य को जान करके पैदा होती है हमारे मन में, that laws are never respected nor enforced in India, कि कानून का भारत में न तो आदर होता है और न उनको लागू किया जाता है।
यदि आप देखें तो फॉर इंस्टांस, उदाहरण के लिए आप समझ सकते हैं, the constitution says, संविधान ये कहता है that casteism, untouchability and bonded labour shall be abolished. संविधान कहता है कि जातिवाद, छुआछूत, बंधुआ मजदूर रखना समाप्त किए जाएंगी ये प्रथाएं। But they flourish shamelessly even after forty-four years of the operation of the Constitution. किंतु संविधान के लागू होने के चवालीस साल बाद भी वे लज्जाजनक तरीके से, बेशरम तरीके से फल फूल रही हैं। जातिवाद और ये सब जो धारणाएं, छुआछूत, ये सब अभी भी बीमारी की तरह फैल रही हैं। A recent report of our Parliament's Estimates Committee has highlighted the near catastrophic depletion of India's forests over the last four decades. संसद की जो एक अनु, अनुमान कमेटी होती है, जिसको कि एस्टिमेट्स कमेटी कहते हैं, उसने हाल ही में एक रिपोर्ट बताई है कि पिछले चालीस वर्षों में, लास्ट फोर डिकेड्स, पिछले चालीस वर्षों में, एक डिकेड माने दस साल होता है, तो फोर डिकेड माने चालीस साल, चालीस वर्षों में देश के जंगल की विध्वंस ढंग से गति, विध्वंस ढंग से क्षति होने की बात को उजागर किया गया है। यानी कैटास्ट्रॉफिक डिप्लीशन, यानी बड़े ही विध्वंसकारी तरीके से नुकसान हो रहा है भारत के जंगलों का पिछले चालीस सालों से। संसद की रिपोर्ट ने ये बात कही है। India, according to reliable data, is losing its forests at the rate of three point seven million acre a year. Bharat विश्वसनीय आंकड़े, रिलायबल डाटा कभी कभी आते हैं, अलग अलग एन जी ओ देते हैं, सरकारें भी कभी कभी देती हैं, तो विश्वसनीय आंकड़ों के अनुसार भारत में सैंतीस लाख एकड़, तीन पॉइंट सात मिलियन यानी सैंतीस लाख एकड़ वन जंगल प्रतिवर्ष समाप्त हो रहे हैं। Large areas officially designated as forest land are already virtually treeless. बड़े बड़े जो क्षेत्र हैं, लार्ज एरियाज, सरकारी रूप से, ऑफिशियली रूप से ये जंगल, और सरकारी रूप से जंगल के बारे में बताया गया है कि जो बड़े बड़े एरिया हैं जिनमें जंगल होते थे वे लगभग वृक्षहीन हो गए हैं, ट्रीलेस हो गए हैं धीरे धीरे। The actual loss of forests is estimated to be about eight times the rate indicated by government statistics. अब चमत्कारी बात तो ये है कि वास्तविक जो हानि है, हानि की जो दर है, वो सरकारी आंकड़ों में बताई गई दर से आठ गुना अधिक है। यानी एक्चुअल जो नुकसान हो रहा है जंगलों का वो तो सरकारी आंकड़ों से आठ गुना ज़्यादा हो रहा है। आप सोच सकते हैं कि हम कितनी जल्दी से पृथ्वी को नुकसान पहुंचा रहे हैं और हमारा वातावरण खराब हो रहा है।
A three-year study using satellites and aerial photography conducted by the United Nations warns that the environment has deteriorated so badly that it is critical in many of the eighty-eight countries investigated. अब यूनाइटेड नेशन कभी कभी ये सब चिंताएं करता है कि कहाँ युद्ध हो रहा है, कहाँ शांति करनी है, कहाँ वृक्षारोपण, ये सब स्वास्थ्य संबंधी, ये अभी भी कोरोना में यूनाइटेड नेशंस का रोल संदेहास्पद रहा है हालांकि, पर वो विश्व शांति के लिए काम करते रहते हैं। तो यूनाइटेड नेशंस जो है हमारा, उसने कई बार अठासी देशों का इंस्पेक्शन किया वातावरण हमारे एनवायरनमेंट के लिए। तो सैटेलाइट्स, उपग्रहों और एरियल फोटोग्राफी <coughs> सॉरी <coughs> जो प्लेन के द्वारा फोटोग्राफी की जाती है, वायुयान के द्वारा फोटोग्राफी की जाती है, तो वो संयुक्त राष्ट्र द्वारा लिए गए फोटो से पता चलता है कि पर्यावरण इतना बिगड़ चुका है कि जिन अठासी देशों की छानबीन की गई, इन्वेस्टिगेशन की गई, उनमें से कई की स्थिति अति गंभीर है, क्रिटिकल है। जैसे कहते हैं कि मरीज की हालत कैसी है, भैया बहुत क्रिटिकल है, तो संकट की घड़ी है। भारत जो है, पृथ्वी, भारत क्या पूरा विश्व की बात कर रहे हैं, पृथ्वी की बात कर रहे हैं, पृथ्वी बिल्कुल क्रिटिकल पोजीशन में आ गई है। जब यूनाइटेड नेशन ने अट्ठासी कंट्रीज का इन्वेस्टिगेट किया उनके एनवायरनमेंट का, तो चेतावनी दी उसने कि बहुत खतरनाक पोजीशन है, क्रिटिकल पोजीशन आ गई है। There can be no doubt that the growth of world population is one of the strongest factors distorting the future of human society. इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, कोई शंका संदेह ही नहीं है कि संसार की बढ़ती जनसंख्या मानव समाज का भविष्य बिगाड़ने वाला एक बड़ा कारण है। ग्रोथ ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन, जो वर्ल्ड पॉपुलेशन में जनसंख्या बढ़ रही है, वो one of the strongest factor, वो सबसे ज्यादा मजबूत कारणों में से एक है जिसने हमारे मानव के भविष्य को खराब कर रहा है, जनसंख्या का बढ़ना, human society. It took mankind more than a million years to reach the first billion. अब आप आंकड़े देखिए, आंकड़ों से आप समझ जाएंगे कि ये कितनी महत्वपूर्ण जानकारी है कि एक बिलियन, फर्स्ट बिलियन जो जनसंख्या हुई पूरी दुनिया की, एक अरब की जनसंख्या पहुंचने में दस लाख वर्ष लगे।
समझ रहे हैं आप? It took mankind more than a million years, यानी एक मिलियन से भी ज़्यादा, दस लाख वर्ष करीब लगे पहला अरब जनसंख्या पहुंचने में। That was the world population around the year eighteen thousand. By the year nineteen, uh, sorry eighteen hundred. By the year nineteen hundred, a second billion was added and the twentieth century has added another three point seven billion. अब देखिए, पूरा एक अरब की जनसंख्या पहुंचने में तो दस साल लगे, परंतु इतनी जनसंख्या वर्ष अठारह सौ के आसपास थी। इतनी जो जनसंख्या की बात कर रहे हैं वो अठारह सौ के आसपास थी, परंतु उन्नीस सौ के आते आते यानी सन उन्नीस सौ के अंत तक एक अरब और बढ़ गई, यानी कि सौ साल में एक अरब बढ़ गई। समझ रहे हैं आप, अठारह सौ से उन्नीस सौ के अंत तक। और बीसवीं सदी ने तो इसमें तीन पॉइंट सात बिलियन यानी तीन पॉइंट सात अरब और जनसंख्या बढ़ा दी। बीसवीं सदी में तीन पॉइंट सात बिलियन हो गया। The present world population is estimated at five point seven billion. और जब ये लेसन लिखा गया होगा, ये लेख लिखा गया होगा, तो विश्व की वर्तमान जनसंख्या का अनुमान पाँच दशमलव सात अरब लगाया गया है। Every four days the world population increases by one million. अब देखिए, हर चार दिन में जनसंख्या दस लाख बढ़ जाती है। Every four days the world population increases by one million. हर चौथे दिन में जनसंख्या दस लाख बढ़ जाती है। तो जनसंख्या का विस्फोट बहुत हो रहा है और सरकारें प्रयास करती हैं कि जनसंख्या कम हो जाए, तो वो क्या प्रयास करती हैं, चलिए उनको देखते हैं। Fertility falls as income incomes rise. अब आप महत्वपूर्ण तथ्य देखें कि जनसंख्या बढ़ रही है तो उसके क्या क्या नुकसान होते हैं, और आप लॉजिकली सोचें, आप स्टूडेंट हैं, इसको भविष्य के लिए आप भी समझें इस बात को, क्योंकि आपको हिंदी में भी ऐसे आता है कभी कभी जनसंख्या वृद्धि विस्फोट का, और इंग्लिश में भी पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का ऐसे आता है, तो आप ये आंकड़े नोट करें क्यों ऐसा होता है। Fertility falls as incomes rise. आय बढ़ने के साथ पैसा बढ़ता है, आय बढ़ने के साथ क्या बढ़ता है, प्रजनन ओ सॉरी प्रजनन शक्ति कम होती है। यानी लोगों की आय बढ़ती है, लोगों पर पैसा बढ़ता है, तो वो फर्टिलिटी जो होती है, बच्चों का पैदा करना, प्रजनन शक्ति वो कम होती है। फिर और क्या होता है, एजुकेशन स्प्रेड्स, शिक्षा फैलती है। भाई जब लोगों पर पैसा होता है वो पढ़ते लिखते हैं तो शिक्षा फैलती है। ज़्यादातर शिक्षा कहाँ नहीं है, जहाँ गरीबी है, गरीबी में शिक्षा नहीं है।
और फिर क्या होता है, एंड हेल्थ इम्प्रूव्स, और स्वास्थ्य अच्छा होता है। यानी आप समझें कि आय बढ़ने के साथ यदि विकास होगा देश में तो आय बढ़ेगी, लोगों के पास पैसा आएगा, तो आय बढ़ने के साथ प्रजनन शक्ति कम होगी, शिक्षा फैलती है और स्वास्थ्य अच्छा होता है। यदि आप पिछले सालों के विकास देखें तो दुनिया में अभी कुछ सालों में ही विकास शुरू हुआ है I T के माध्यम से, तो इससे पहले तो जनसंख्या खूब बढ़ रही थी, लोगों में पढ़ाई लिखाई भी ज़्यादा नहीं थी, शिक्षा नहीं थी, गरीबी खूब थी। Thus development is the best contraceptive, मतलब हुआ कि विकास ही सर्वोत्तम गर्भ निरोधक है। कंट्रासेप्टिव माने गर्भ निरोधक। तो यदि विकास करना है, पढ़ो लिखो तो विकास होगा, तो ये सबसे अच्छा गर्भ निरोधक होगा। और विकास किससे होगा? पढ़ने लिखने से होगा, शिक्षा से होगा। But development itself may not be possible if the present increase in numbers continues. परंतु जब तक वर्तमान वृद्धि होती रहेगी, पॉपुलेशन की वर्तमान वृद्धि यदि इंक्रीज होती रहेगी तो विकास संभव नहीं हो सकता। Development itself may not be possible, विकास तब तक संभव हो ही नहीं सकता। The rich get richer, धनी लोग और धनी बनते जाते हैं। And the poor beget children which condemns them to remain poor. अब अमीर तो अमीर होते जाते हैं और गरीब लोग बच्चे पैदा करते रहते हैं जो सदा गरीबी के नर्क में रहते हैं। वो बच्चे पैदा करते हैं, बिगेट माने प्रोड्यूस करना, पैदा करना। The poor beget children, तो गरीब बच्चे पैदा करते हैं जो कि उनको हमेशा रिमेन पुअर, हमेशा उनको गरीबी में ही रखता है, क्योंकि वो सिर्फ बच्चा पैदा करने के अलावा और कुछ काम करते ही नहीं हैं। अच्छे अच्छे सपने देखते हैं और बच्चे पैदा करते हैं। और भगवान ने यही दो सुख दुनिया में भिखारी को भी दिए हैं, तो उनका खूब उपयोग लोग करते हैं। More children does not mean more workers, क्योंकि पुराने लोग ये मानते थे कि जितने ज़्यादा बच्चे होंगे उतने ज़्यादा खेतों में मजदूर होंगे, उतने ज़्यादा काम करने वाले लोग मेरे घर में होंगे, तो उतनी ज़्यादा मेरी फसल पैदा होगी। तो ये पुराना परंपरा जो चली आ रही है उसी ने सब बिगाड़ दिया है खेल। More children does not mean more workers, क्योंकि अधिक बच्चों का मतलब ये नहीं होता कि अधिक कार्यकर्ता, अधिक वर्कर बन जाएं, ज़्यादा कार्यकर्ता होंगे, ये मतलब नहीं होता। Merely more people without work, क्योंकि इसका मतलब होता है केवल अधिक बेकार लोग होंगे। जितने ज़्यादा पैदा होंगे उसका मतलब ये नहीं है कि अधिक कार्य करने वाले लोग होंगे, बल्कि इसका मतलब होगा कि और अधिक बेरोजगारी बढ़ेगी और अधिक बेकार लोग होंगे।
It is not suggested that human beings be treated like cattle and compulsory sterilized. परंतु कभी ऐसा कहा जाता है कि कभी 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 थी अपने भारत में ज़बरदस्ती नसबंदी भी कराई गई थी, क्योंकि जनसंख्या बहुत बढ़ गई थी तो ज़बरदस्ती करके एक आंदोलन चलाया गया था। तो उसकी बात हम नहीं करेंगे हालांकि, पर इस संदर्भ में हम बात कर रहे हैं। परंतु वो कह रहे हैं कि ऐसा भी नहीं कि जनसंख्या वृद्धि को ज़बरदस्ती रोका जाए। ऐसा कोई सुझाव नहीं है कि मनुष्यों को जानवरों की तरह, कैटलों की तरह, ढोरों की भांति ज़बरदस्ती उनको स्टेरलाइज कर दिया जाए, उनको बंधीकृत कर दिया जाए, यानी उनको उनकी नसबंदी कर दी जाए। But there is no alternative to voluntary family planning without introducing an element of coercion. परंतु बिना जबरदस्ती किए अपनी मर्जी से परिवार नियोजन, फैमिली प्लानिंग अपनाने का कोई अन्य विकल्प भी नहीं है। भैया यदि इच्छा से करोगे प्लानिंग तो ठीक है, नहीं करोगे तो सरकार कभी कभी मजबूरी, सरकार को ये सब करना पड़ता है ज़बरदस्ती। तो अपनी हिस्से पढ़ाई लिखाई करके और सही साठ से कार्यक्रम करें। The choice is really between control of population and perpetuation of poverty. वास्तव में जो चयन है, जो चॉइस है, जो आदमी के पास सिलेक्शन है कि उसे क्या करना है, उसे जनसंख्या नियंत्रण और निरंतर बढ़ने वाली गरीबी के बीच में चॉइस करना है कि उसे गरीबी चाहिए या उसे जनसंख्या नियंत्रण चाहिए। तो विकास होगा तो जनसंख्या नियंत्रण से ही होगा। तो निरंतर गरीब रहना है भाई तो खूब बच्चे करो, तो इसके बीच में चुनाव करना है। For the the population of India is estimated to be nine hundred twenty million today. Bharat की जनसंख्या का अनुमान लगभग नौ सौ बीस मिलियन यानी कि बानवे करोड़ लगाया जाता है, more than the entire populations of Africa and South America put together. जो कि यदि हम दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका को मिला करके कुल जनसंख्या उनकी जोड़ दें दोनों की, तो उससे भी ज़्यादा है भारत की जनसंख्या। No one familiar with the conditions in India would doubt that the hope of the people would die in their hungry hutments unless population control is given topmost priority. जिसे भारत की परिस्थितियों की जानकारी है, यानी जो भी भारत की जनसंख्या से चिंतित है, जिसे भारत की परिस्थितियों की जानकारी है, उसे कोई संदेह नहीं कि जब तक जनसंख्या नियंत्रण को प्राथमिकता नहीं दी जाती तब तक भूखी झोपड़पट्टियों में आशा पनप नहीं सकती। समझे आप?
तो no one familiar with the conditions in India would doubt, इसमें कोई शंका ही नहीं है, कोई शंका कर ही नहीं सकता जो जानता है भारत को, that the hope of the people would die in their hungry hutments, कि वो भूखे मर जाएंगे, झोपड़पट्टियों में भूख से मर जाएंगे, unless population control is given top most priority. यदि उन्होंने पॉपुलेशन कंट्रोल को टॉप मोस्ट प्रायोरिटी, सबसे बड़ी प्राथमिकता में नहीं माना तो बहुत नुकसान झेलने वाले हैं। For the first time in human history, we see a transcending concern, the survival not just of the people but of the planet. मानव इतिहास में पहली बार हम बढ़ती हुई चिंता देख रहे हैं। ट्रांसेंडिंग माने सबसे बढ़कर के, तो सबसे बढ़कर के जो कंसर्न है, लोगों का जो चिंता है, वो हम देख रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि लोग सोच नहीं रहे हैं। The survival not just of the people but of the planet, क्योंकि केवल लोगों के जीवित रहने की बात नहीं है, बल्कि पूरे प्लैनेट, पूरे ग्रह के जीवित रहने के बारे में सोच है। We have begun to take a holistic view of the very basis of our existence. हालांकि हमने होलिस्टिक व्यू यानी संपूर्ण पूरी तरीके से विश्व को, पृथ्वी को एक रूप में देखने की चिंता हमने शुरू कर दी है, एक रूप में हम सोचना शुरू कर दिए हैं। होलिस्टिक व्यू हमने ले लिया है, हमने अपने जीवन को संपूर्ण जीवों के दृष्टिकोण से देखना आरंभ कर दिया है। The environmental problem does not necessarily signal our demise, it is our passport for the future. पर्यावरण की समस्या आवश्यक रूप से हमारी मृत्यु का संकेत नहीं है, बल्कि हमारे भविष्य का पासपोर्ट है, प्रवेश पत्र है। यानी हम आज तो नहीं मरने वाले, पर भविष्य में, फ्यूचर में यदि सुरक्षित रहना है तो पर्यावरण सुधारना पड़ेगा। पर्यावरण की समस्या आवश्यक रूप से हमारी मृत्यु, डेमिस हमारे मृत्यु, हमारी मृत्यु का संकेत तो नहीं है, सिग्नल तो नहीं है, बल्कि हमारे भविष्य का पासपोर्ट है। The emerging new world vision has ushered in the era of responsibility. नए विश्व के उभरते दृष्टिकोण ने जिम्मेदारी का युग, एरा ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आरंभ कर दिया है। अशर्ड माने आरंभ करना, शुरुआत हो गई है। It is a holistic view and ecological view, seeing the world as an integrated whole rather than a dissociated collection of parts. पूरी तरीके से लोग होलिस्टिक व्यू रख रहे हैं, एक संपूर्ण रूप से दृष्टिकोण बन गया है, एक इकोलॉजिकल व्यू हो गया है, पूरी पृथ्वी के प्रति उनका पर्यावरण का दृष्टिकोण लोगों का बन रहा है। अब पूरे संसार को, वर्ल्ड को इंटीग्रेटेड यानी अखंड रूप से देखना है, न कि पार्ट्स में देखना, न कि भिन्न मेल वाले भिन्न भिन्न भागों के संग्रह के रूप में देखने का दृष्टिकोण है। अब कोई भी पार्ट्स में नहीं देखता। जब पॉपुलेशन की, एनवायरनमेंट की चिंता होती है तो पूरा विश्व एक रहता है। इसकी शुरुआत हो चुकी है।
Industry has a most crucial role to play in this in this new era of responsibility. जो इंडस्ट्रीज हैं, हमारे उद्योग जो हैं, उनके भी उत्तरदायित्व हैं। तो उत्तरदायित्व के इस नए युग में उद्योग की, इंडस्ट्री की अति महत्वपूर्ण भूमिका है, क्रूशियल रोल है। Industry has a most crucial role to play in this new era of responsibility. क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी तो फैक्ट्रीज, कंपनीज और इंडस्ट्रीज की भी बनती है। प्रदूषण तो वो भी फैलाते हैं, वो भी लकड़ी का उपयोग करते हैं। What a transformation would be effected, कैसी काया पलट हो जाएगी if more businessmen shared the view of the chairman of DuPont, Mister Edgar S. Woolard, who five years ago declared himself to be the company's chief environmental officer. अब एक उदाहरण दिया है कि कैसी कायापलट हो जाएगी कि यदि पॉन्ट do DuPont जो कंपनी है उसके चेयरमैन जिनका नाम है मिस्टर एडगर एस वुलर्ड, तो उनकी भांति यदि दूसरे बिजनेसमैन जो हैं, व्यापारी लोग भी सोचें, वो क्या सोचते थे पता है? डिक्लेयर्ड हिमसेल्फ, उन्होंने खुद ही घोषणा की थी अपने को कंपनी का, लोग क्या कहते हैं बड़े बड़े लोग कि मैं सी ई ओ हूं, मैं फेसबुक का सी ई ओ हूं, मैं अमेजन का सी ई ओ हूं, मैं फलानी बड़ी कंपनी का सी ई ओ हूं, ठीक है ना। जैसे मुकेश अंबानी रिलायंस के सी ई ओ हैं, तो सी ई ओ माने होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। परंतु मिस्टर एडगर एस वुडर्ड ने कहा लोगों को बताने के लिए, डूपॉन्ट कंपनी के चेयरमैन थे, कि मैं सी ई ओ हूं, जिसमें सी ई ओ की फुल फॉर्म है chief environmental officer. Chief environmental officer, समझ गए, यानी वातावरण को सजग करने के लिए उन्होंने ये बात कही। पर्यावरण के प्रबंधक के रूप में उन्होंने अच्छा काम किया था। तो अन्य व्यापारी भी यदि ऐसा सोचें तो उन्होंने पांच वर्ष पहले जो कही बात थी कि मैं मुख्य पर्यावरण अधिकारी हूं, तो उस बात में दम थी। उसने कहा कि he said our continued existence as a leading manufacturer requires that we excel in environmental performance. उन्होंने कहा कि मुख्य मैन्युफैक्चरर, उत्पादनकर्ता के रूप में हमारा जो अस्तित्व है, हमारी जो परफॉर्मेंस है, वो अस्तित्व, हमारा अस्तित्व बनाए रखने के लिए हमें पर्यावरण के प्रबंध में, एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस में एक्सेलेंट एक्सीलेंट होना पड़ेगा, उत्तम कार्य करना आवश्यक है। उन्होंने कहा हम केवल ऐसा नहीं कि अपना माल माल बनाते फिरें, मैन्युफैक्चरिंग करते रहें, हमें पर्यावरण में भी परफॉर्मेंस अच्छी करनी होगी। और खुद को वो चीफ एनवायरमेंटल ऑफिसर कहते थे, मुख्य पर्यावरण अधिकारी कहते थे, न कि chief executive officer.
Of all the statements made by Margaret Thatcher during the years of her prime ministership, none has passed so decisively into the current coin of English usage as her fallacious words. अब और एक महान जो ब्रिटेन की प्रधानमंत्री रही हैं मार्गरेट थैचर, उन्होंने अपने प्रतिनि अपने जो प्रधानमंत्री काल उनका रहा, तो उनके प्रधानमंत्री काल के दौरान मार्गरेट थैचर ने जितने वक्तव्य दिए हैं, जितने भी भाषण दिए हैं, जो भी स्टेटमेंट उन्होंने दिए हैं, उनमें से कोई भी स्टेटमेंट अंग्रेजी के वर्तमान उपयोग में लागू नहीं हुआ है। यानी इतना अच्छा स्टेटमेंट जो एक उन्होंने दिया, जो अभी हम पढ़ेंगे, अंग्रेजी भाषा में इतना प्रचलित नहीं हुआ जितना कि ये मज़ेदार शब्द हुए हैं। क्या बोला था उन्होंने? No generation has a freehold on this earth, all we have is a life tenancy with a full repairing lease. ये लास्ट पैराग्राफ है बच्चों, जरा ध्यान से सुनना। इस पृथ्वी पर किसी भी पीढ़ी को फ्री होल्ड नहीं है, मालिक होने का अधिकार नहीं है। हम सब अपने लाइफ में एक किराएदार के रूप में आए हैं इस धरती पर। इस धरती के हम टीनेंसी हैं, किराएदार हैं, with a full repairing lease, और जिसको पूर्णतः ठीक रखना ही इसका किराया है। यानी हमें पूर्ण मरम्मत के पट्टे के साथ में लीज के रूप में ये जमीन मिली है। यदि भगवान ने हमको धरती पर भेजा है तो इसलिए भेजा है कि हम यहाँ के पर्यावरण को शुद्ध रखें, यहाँ अच्छे काम करें। किराए का घर है भाई ये दुनिया, मर के सबको जाना है, तो किराए के रूप में यहाँ समझें और इसकी मरम्मत करवाते रहें, इसको सही साट रखते रहें। ऐसा मार्गरेट थैचर का काम की बात थी। In the words of Mister Lester Brown, we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children. अब एक और महान पुरुष हुए हैं मिस्टर लेस्टर ब्राउन, उनके शब्दों में बात देखें, उन्होंने क्या कहा कि we have not inherited this earth from our forefathers, हमने इस धरती को हमारे फोरफादर्स पूर्वजों से उत्तराधिकार के रूप में नहीं पाया है कि पुरखे हमको ये जमीन दे गए हैं तो पुरखों की जमीन हो गई। We have borrowed it from our children, बल्कि हम इसे हमने अपने बच्चों से उधार लिया है। यानी जो आने वाली पीढ़ी है उन उसको हमको अच्छे से पर्यावरण देना है ताकि आगे अच्छा पर्यावरण बने। ऐसा हमको ये धरती को स्वर्ग बना करके रखना है। तो आपने बहुत अच्छे से ये लेसन पढ़ा, पूरा वीडियो सुना, बहुत अच्छा हालांकि ये थोड़ा टिपिकल लेसन है, यदि कोई बात आपको नहीं समझ में आए तो दोबारा वीडियो देख सकते हैं और इसके क्वेश्चन आंसर यदि आप अच्छे से याद करना चाहते हैं तो इस लेसन का पूरा वीडियो आपको अच्छे से पढ़ना ही पड़ेगा, तभी आपको क्वेश्चन आंसर याद हो सकते हैं। Thank you पूरा वीडियो देखने के लिए। यदि आपने M P English classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आने वाले अच्छे अच्छे वीडियो आपको उस तरीके से बनाते रहें। सब्सक्राइब करना बहुत सरल है। आपके मोबाइल में देखिए वीडियो के नीचे लाल कलर से इस तरीके से सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा है, उस सब्सक्राइब को आप टच करेंगे तो टच करते ही वो वाइट कलर में बदल जाएगा। बगल में बेल आइकॉन दिखेगी, घंटी, घंटी को आप दबाएंगे तो तीन ऑप्शन आएंगे। इसमें सबसे ऊपर ऑप्शन होता है ऑल। इस ऑल को आप टच करेंगे तो मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो तुरंत आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच जाएगा। और भी ग्रामर या टेक्स्ट बुक रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो हमने अपनी प्लेलिस्ट बना रखी है अलग अलग क्लासों की, आप उसमें जाएंगे तो राइटिंग स्किल के सभी notice, note making, unseen passage, सारी चीज़ें आपको प्लेलिस्ट में class wise, text book related, grammar सारी कुछ मिल जाएगी। आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, हम अच्छे से अच्छे वीडियो आपको बनाते रहेंगे। बच्चों पर हमारे प्रोत्साहन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और दोस्तों को शेयर करें वीडियो, और लाइक तो बनता ही है भाई, जब पसंद आया है तो लाइक तो आप करेंगे ही। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.